पर दोस्तों आपके अपने चैनल गेजेट्स मंच पर आपका स्वागत है तोस्तों आज के वीडियो में हमें एक अन्बोक्सिंग और एक रिविवी करने वाले हैं रियल्मी की तरफ से आने वाले रियल्मी नार्जो 50A स्मार्टफोन का इस स्मार्टफोन को मैंने अपने गर के एक senior citizen के लिए पर्चेस किया है और इस श्यूडियो में मैं इस स्मार्टफोन का आपको एक review देने जा रहा हूँ दोस्तों देख लेते हैं पहले कि यहाँ पर आपको box के अंदर क्या कुछ box content देखने को मिलता है उसके बाद में हम इस smartphone के बारे में बात करेंगे और हमें सबसे उपर यहाँ पर एक enolap देखने को मिल रहा है यहाँ पर sim ejector pin दी गई है और यहाँ पर नीचे रखा हुआ है हमारा device जिसको हम इस तरीके से बाहर निकाल सकते हैं और इसको side में रखते हैं और देखते हैं यहाँ पर box के अंदर आपको एक charger देखने को मिल जात तो यहाँ पर दोस्तों में इस smartphone को unbox कर लिया है और पूरी तरफ से setup कर लिया है और अच्छे से चला कर भी देख लिया है यहाँ पर सबसे पहले बात करें smartphone की build quality की तो यहाँ पर आपको पूरा का पूरा smartphone plastic पर देखने को मिलता है प्लास्टिक की frame देखने को मिलती है प्ला इडिकेटट सीम ट्रेय है यानि कि यहां पर आप दो सीम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं उपर की साइड बिल्कुल क्लीन है और नीचे की साइडम देखे तो यहां पर दिया हुआ है 3.5 mm जो की कुछ ऐसा साउंड करता है और यहां पर जो मेट फिनिश दिया गया है इस वज़े से इस स्माटफोन के बेक पेरिया पर कोई भी फिंगरपिंट नहीं लगते हैं लेकिन फिर भी मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि इस स्माटफोन को आप एक बेक कवर के साथ में ही यू बात करें तो यहां पर आपको सनलाइट में विजिबिलिटी काफी अच्छी देखने को मिल जाती है यह एक IPS डिस्पले है 570 नीट्स की ब्राइटनेस अगर हम नीट्स में देखें तो कम है लेकिन फिर भी विजिबिलिटी मुझे ठीक ठाक देखने को लगी अगर मैं बात करूँ एक 10,000 रुपए के स्मार्टफोन के इसाफ से तो डिस्पले इसका मुझे काफी अच्छा लगा बात करें इसके कैमरा सेंसर की तो इस स्मार्टफोन के अंदर आपको 50 मेगा पिक्सल का एक ट्रिपल रियर कैमरा सेटप देखने को मिलता है जहां पर प्राइमरी सें सेंपल्स बता रहा हूं जो कि मैंने इस स्मार्टफोन से पिक किये हैं सेलफी कैमरा में मैंने यहां पर किसी भी तरह के ब्यूटी मोड को यूज नहीं किया है नॉर्मल मोड में यह फोटो क्लिक की गई है और बेक कैमरा से आप देखेंगे तो यह भी सारी की सारी फोटो म मैंने normal mode में click की हुए यानि कि कोई भी extra setting मैंने यहाँ पर नहीं की है और यह तो इसके initial sample से कुछी time में मैं इसका एक detail camera और gaming comparison लेकर के आने वाला हूँ उस वीडियो में हम इस smartphone के rear और front camera से photos देखेंगे यह साथ ही मैं आपको video sample भी बताऊँगा कि front और rear camera से किस तरीके के video यह record करता है processor के हम बात करें दोस्तों तो यहाँ पर इसके अंदर आपको मिलता है Mediatek Helio G85 processor जो की Cortex A75 और A55 वाले course के साथ में आता है और यहाँ पर आपको P clock speed मिलती है 2 GHz की यानि कि इस smartphone के अंदर हलकी full की gaming आप कर पाएंगे PUBG आप इसके अंदर खेल सकते हैं इसके अलावा इस तरीके के और graphics वाले game भी इसके अंदर खेल सकते हैं लेकिन बहुत अच्छी performance की उम्मिद आप इससे मत कीजिएगा लेकिन फिर भी 10,000 रुपए के इसाप से Mediatek Helio G85 अच्छी खासी performance आपको दे देगा और अगर आपको gaming नहीं करना नॉर्मल यूज़ करना है फिर तो आपको इस smartphone के अंदर performance के मामले में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली बात करने से smartphone के RAM और storage की तो यह 128GB वाला variant है और यहाँ पर आपको EMMC 5.1 वाली storage देखने को मिलती है और LPDDR 4X RAM देखने को मिलती है software की बात करें तो यह smartphone out of the box Android 11 पर आता है और यहाँ पर आपको Realme UI 2.0 का support देखने को मिलता है बहुत ही जल्दी हो सकता है कि इसके अंदर बे आपको Android 12 का update देखने को मिल जाए इसके अलावे यहाँ पर इसके battery के हम बात करें तो यह smartphone के अंदर आपको देखने को मिलती है इस smartphone के pricing की तो अभी दोस्तो Amazon पर जो फेब phone फेज सेल चल रही थी उस सेल के दोरान मैंने इस smartphone को साड़े 11,000 रुपे में purchase किया है अब दोस्तो यह स्माटफोन उस सेल के दोरान साड़े 10,000 रुपे में भी मिल रहा था लेकिन मेरे पास में card अवेलेबल नहीं था मैं उस पर दूसरे product पर discount ले चुका था इस होजे से मुझे इसे 11,000 रुपे में purchase करना पड़ा लेकिन यह 128GB वाला variant है जो normally आपको 12,000 रुपे का मिलता है सेल के दोरान 1000 रुपे का discount था और मैंने इसे 11,000 रुपे में purchase किया है तो इस price range की सबसे देखा जाए तो smartphone काफी अच्छा है अब दोस्तों एक या दो दिन के बाद मैं एक वीडियो और लेकर के आने वाला हूँ जिसके अंदर आपको इसका gaming review और एक perfect camera review दिखाऊंगा साथ यहाँ पर मैं उसका पूरा analysis करके देखूंगा कि smartphone इस price range में purchase करने लायक है या नहीं तो उस वीडियो के लिए आप वेट कर सकते हैं दो दिन के बाद में इसी वीडियो के description और यहाँ पर end screen पर आपको link मिल जाएगा तो यहाँ से आप वो वीडियो देख सकते हैं और इस smartphone को purchase करने का plan बना रहे हैं तो link वीडियो के description में दिया हुआ है वहाँ से आप इसे purchase कर सकते हैं उम्मीद है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर वीडियो को लाइक करिए शेर करिए अपने फ्रेंड के साथ में और एसे इंट्रेसिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए मैं मिलता हूँ आप से अगले वीडियो मत अब तक के गुद्बाइ